क्या आपके bsnl sim में
network problem हो रहा है और उसकी वजह से internet नहीं चल रहा, और अगर चल रहा है तो भी बहुत ही slow net speed देखने को मिल रही है और ping problem भी हो रहा है। अगर आपको इनमें से कोई भी problem हो रही है तो आप एकदम सही वीडियो पे आए हैं, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा APN सेटिंग बताऊंगा जिसको अप्लाई करने के बाद में आपके ये सभी problem solve हो जाएंगे। सो वीडियो को पूरा एंड तक देखना। वीडियो को बिना भूले अभी से एक लाइक कर दो और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लो ऐसे ही और हेल्पफुल वीडियोस देखने के लिए। आज का APN settings करने के लिए हम मोबाइल settings में चले जाएंगे, फिर SIM cards and mobile data या फिर SIM cards and mobile network वाले ऑप्शन में जाकर हमारा bsnl का sim कार्ड को सिलेक्ट कर लेंगे। फिर एक्सेस पॉइंट नेम्स या फिर APN वाले ऑप्शन को ढूंढकर ओपन कर लेंगे। फिर थ्री डॉट्स पे क्लिक करके रीसेट एक्सेस पॉइंट्स या फिर रीसेट APN to default को ज़रूर से कर लेना, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है गाइस। फिर प्लस के आइकन को ऊपर या फिर नीचे अपने फ़ोन के हिसाब से ढूंढकर ओपन कर लेंगे। फिर न्यू APN का फॉर्म ओपन होगा। तो अब मैं आपको जो वैल्यूज़ बताऊंगा उसको ध्यान से वैसे ही same to same fill up कर लेना। नेम के अंदर आपको लिख लेना है bsnl internet max, bsnl का बी कैपिटल, internet का आई कैपिटल और मैक्स पूरा कैपिटल में। सो नेम के अंदर लिख लेना है bsnl internet max. APN के अंदर फ्रेंड्स आपको लिख लेना है bsnl net, पूरा स्मॉल में और एक साथ। APN के अंदर आपको लिख लेना है bsnl net। फिर प्रॉक्सी को नॉट सेट रहने दो, पोर्ट को भी नॉट सेट रहने दो। यूज़र नेम के अंदर फ्रेंड्स आपको लिख लेना है speed bot dot max, speed का एस कैपिटल, बॉट का बी कैपिटल और मैक्स पूरा कैपिटल में। सो यूज़र नेम के अंदर आपको लिख लेना है स्पीड बॉट डॉट मैक्स। फिर पासवर्ड को नॉट सेट रहने दो। सर्वर के अंदर फ्रेंड्स जाकर आपको लिख लेना है W W W dot Google dot com, सब कुछ स्मॉल में और एक साथ। सर्वर में लिख लेना है W W W dot Google dot com. फिर एम एम एस सी को नॉट सेट रहने दो, एम एम एस प्रॉक्सी और M M S, M M S port को भी नॉट सेट छोड़ दो। एम सी सी और एम एन सी आपके एरिया वाइज अलग वैल्यूज़ होती है फ्रेंड्स, जो है वही रखना, बिल्कुल भी चेंजेस मत करना। ऑथेंटिकेशन टाइप के अंदर second option P A P PEP select कर लो और APN टाइप के अंदर आपको लिख लेना है D E F A U L T default, सब कुछ स्मॉल में और एक साथ। APN टाइप के अंदर आपको लिख लेना है डिफ़ॉल्ट।
फिर APN प्रोटोकॉल के अंदर third option I P V four slash I P V six select कर लो। APN रोमिंग प्रोटोकॉल के अंदर भी third option I P V four slash I P V six select कर लो और बियरर के ऑप्शन में जाकर फ्रेंड्स अनस्पेसिफाइड पर सिलेक्शन होगा, उसको हटाकर L T E, H S P A P, H S P A, H S U P A, H S D P A, U M T S, E D G E और जी पी आर एस को सिलेक्ट कर लेना। जिसके फ़ोन में इतने सारे बियरर सिलेक्ट नहीं हो पा रहे हैं वो लोग सिर्फ और सिर्फ एल टी ई को सिलेक्ट करें, बाकी सब लोग ये बियरर को सिलेक्ट करके APN को सेव कर लो। फिर हमको अपना selection B S N L internet max वाले हमने जो अभी APN क्रिएट किया उस पर ला देना है। और अब आप अपना internet यूज़ करके देखो क्या आपका internet पहले से अच्छा चल रहा है या नहीं, मुझे कमेंट करके बताओ और इस वीडियो को एक लाइक कर दो। एम करते हैं 1000 लाइक्स के लिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, हमें 2 लाख सब्सक्राइबर्स जल्द से जल्द हिट करने में हेल्प हो जाएगी। अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ वीडियो को भी शेयर कर देना। और हाँ, मेरे इंस्टाग्राम टेलीग्राम की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, ज़रूर से फॉलो कर लेना, उधर मैं काफ़ी ज़्यादा एक्टिव हूँ। तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो and thank you for watching my video.